दबसकार नियुस 18 आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ में वंधी बुलेटिन की शुरुवात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं हातरस हादसे की जिसको लेकर आज पुलिस ने प्रेस कॉंफरेंस की और पुलिस ने हादसे में अब तक 6 लोगों को गिरफतार कर लिया ज पूरे मामले को लेकर एक स्पेशल टीम का गठन भी क्या गया है वो टीम भी जाज कर रहे है पुलिस प्रिशासन भी पूरे मामले को लेकर गम भीरता से एक्शन ले रहा है अभी तक 6 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है तो हादसा है यह साजिश इसकी जाज की जा रही है और पुलिस प्रिशासन भी पूरे मामले को लेकर 6 लोगों को गिरफतार कर लिया है सेवादारों ने पुलिस का सहयोग नहीं किया है अभी तक की जास पर यह भी निकल कर सामने आया और साती जो मुख्य आयोजक है उस पर पुलिस ने एक लाख रुपय का इनाम घोशित कर दिया है और मुख्य आरोपी अभी भी पराड़ चल रहा है जिसकी तलाश में पुलिस सुटी हुई है और तीन दिरों से ये जारी है जिसके साथ ही आरोपियों की तलाश भी पुलिस कर रही है और अब पुलिस ने एक लाख रुपे का इनाम मुक्य आयोजग पर रख दिया है तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहें ये वही है जिस पर पुलिस ने एक लाख रुपे का इनाम रख प्रवचन का और जितनी शम्ता थी उससे तीन गुड़ा जादा लोग पहुंचे लेकिन उसके बावधूत भी कोई इंतजाम नहीं किये अब प्रशासन की तरफ से एक एंगल निकल कर सामने आया है पुलिस कर्मियों का कहना है कि साहोग नहीं क्या गया था सेवादारों की त जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह वही व्यक्ति है अब यह तीन तस्वीर देखिए पहली तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं उस दौरान की जब भगदर बच्वी थी बाबा का काफिला वहां से गुजर रहा था और चरण छूने की पर्मीशन दी गई जिसके बाद में बड़ी संख्या में लोग गाड़ी के पीछे भागे जिस दौरान यह हादिसा हुआ दूसरी तस्वीर आप देखिए यह उस दौरान की है जब प्रवचन चल रहे थे और बाबा परार है जिसकी तलाश की जा रही है और तीसरी तस्वीर आप देखिए जो आपकी रॉंग नारेन हरी पर पुलिस के बड़े आरोप सेवादारों ने पुलिस को व्यवस्ता नहीं सम्हालने की सम्हालने दी ये भी एक एंगल निकल कर सामने आया है भगदर के बाद में सेवादार मौके से भागे और सेवादारों और आयजकों की भूमिका की भीजाचों की और सेव गट्टा में आयोजक जिनकी लापरवाही निकल कर सामने आई है बड़ी गलती रही कि जुतने लोग वहाँ पर पहुँचे उस हिसाब से इंतजाम नहीं किये गए थे व्यवस्था नहीं की गई थे गट्टा में आयोजको की बड़ी लापरवाही निकल कर सामने आई है अब ये तीन तस्वीर और आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर आप देखिए ये जो आर्मी आपको नजर आ रही होगी ये आर्मी महिलाओं की ये बाबा की पर्सनल महिला सेना है दूसरी तस्वीर आपको बता रहे हैं ये जाज टीम की तस्वीर है जो की मौके पर पहुँची और अब हर एंगल से जाज परताल की जा रही है डॉग स्कुआट की टीम भी पहुची थी क्योंकि शुरुवात में ये जानकारी भी निकल कर सामने आई कि जिन लोगों की मौत हुई थी उनका सामान पास्ट में खेतों में फेका गया था जिससे की एविडेंस छुपाने की कोशच की गई थी और ये आरोप लगा था बा पी हमने आपको दिखाए थी आला कि बाबा के खिलाफ अभी तक एफायार नहीं दर्स हुई है और माना जा रहा है कि जल्दी टीम ये डिसाइड कर लेगी कि बाबा के अगेस्ट एफायार होगी या फिर नहीं होगी फिलहाल बाबा इसी आश्रम में छिपा हुआ है विवेशना प्रारम करते वे 6 लोगों की अभी गरफतारी की गई है विवेशना के क्रम में एडीजी जोन आगरादारा भी सभी जनपद में निर्देशित किया गया है अपने जनपद में गरफतारी है तू और जोन स्तर के उपर भी एक एसोजी टीम का घठन हुआ है जो क कि संगलित लोगों और संस्ता के सेवादार अधिकारी पदाधिकारियों की भूमिका को जाज करे गी इसके अलावा रेंज लेवल की दित्ती भी एसोजी टीम है उनको पुलिस अधिक्षक हातरस के सयोगार्थ संबत किया गया है रटना स्तल को सुबह तीन तारिक को सुब अधर राम लड़ेते पुत्र रहबारी सिंग यादव निवासी भानुकूरा थाना कुरावली जनपद मैनपूरी उपेंदर सिंग यादव पुत्र रामेश्वर सिंग निवासी शिकुवाबाद जनपद फिरोजाबाद मेग सिंग पुत्र हुकुम सिंग जनपद हातरस स पत्नी सुशील कुमार थाना सिकंदा राओ इनकी गरफतारी की गई है। हातरस में भगदर कैसे मची और 121 लोगों की जान कैसे गई इसे लेकर अभी भी जाच हो रही है। अब केस बाबा के सत्संग का पेपर माफिया से भी कनेक्शन सामने आया है। अब ये तस्वीरें आप देखिए आपको नए वीडियो के साथ साथ वो पुराने वीडियो पी दिखा रहे हैं जो कि इस खटना से जुड़े हुए सामने आये हैं। सुत्रो के हवाले से खबर मिल रही है कि कॉंग्रस नेता राहूल गांधी कल जा सकते हैं। हातरस हादिसे में घायलों और साथी पीडित लोगों से राहूल गांधी मुलाकात करेंगे। हादिसे में जायलों से खबर मिल रहे हैं।